Hello friend, Gayathri home making channel में आपका स्वागत है। फिर से हाजिर हैं हम आपके लिए एक नई रेसिपी लेके। तो चलिए फ्रेंड, बनाना स्टार्ट करते हैं। आज की रेसिपी हमारी ब्रेड से। तो ब्रेड का आज हम बहुत tasty और हेल्दी नाश्ता बना के तैयार करेंगे और इतना अच्छा स्नैक लगता है, आप एक बार बनाओगे बार बार बनाना और खाना पसंद करोगे। तो फ़िलहाल इन ब्रेड को एक तरफ रखते हैं। यहाँ पे हमने एक मिक्सी जार ले लिया है और ये ब्रेड जो है हम इनको छोटे-छोटे तोड़ के इस तरीके से डाल देंगे और इनका ब्राउन हिस्सा अलग नहीं करेंगे। अब ये हमने सारे इसमें डाल दिए हैं। इसको कवर करके इसका हम चूरा बना के ले आएंगे। तो देखिए फ्रेंड, इसको हमने इस तरीके से चूरा बना के तैयार कर लिया है। इसको हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे। तो देखिए फ्रेंड, ये इस तरीके से बनके तैयार हो जाता है। इसको हम फ़िलहाल एक तरफ रखेंगे और यहाँ पे आलू मसाला तैयार करेंगे। आलू मसाला बनाने के लिए यहाँ पे हमने चार आलू ले लिए हैं। तो ये मीडियम आकार के हैं और ये हमने बॉईल करके छील लिया है। अब इसको हमें अच्छे से मैश कर लेना है। तो इनको हम चम्मच से अच्छे से मैश कर लेंगे। यहाँ पे हमने एक टमाटर लिया है, ये हमने बारीक चॉप कर लिया है। इसके अंदर का जो रसीला भाग था वो हमने निकाल दिया है, बीज हमने बिल्कुल यूज़ नहीं किए हैं। तो देखिए जितना भी इसमें पानी था वो हम अब भी नहीं डालेंगे, जो निकल गया है, सिर्फ ड्राई हिस्सा डालेंगे। तो ये हमने टमाटर लिए हैं। अब यहाँ पे हमने बारीक शिमला मिर्च ली है। तो ये मीडियम आकार की दो शिमला मिर्च थी, ये भी हमने बारीक चॉप कर ली है। एक चम्मच इसमें हम बारीक हरी मिर्च डाल देंगे, थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। अब थोड़े मसाले डाल देंगे। तो यहाँ पे आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च डाल देंगे, क्योंकि हमने इसमें हरी मिर्च डाली है। एक पिंच हल्दी, आधे चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे। इसको थोड़ा चटपटा और tasty बनाने के लिए यहाँ पे आधे छोटे चम्मच अमचूर पाउडर डाल देंगे। अब इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। अब इनको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और मिक्स करने से पहले देखिए ये जो चूरा हमने बना के रखा था ये इसमें डालेंगे, छः से सात चम्मच डाल देंगे और उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और फिर भी हमें इसमें ज़रूरत पड़ेगी तो और मिक्स कर लेंगे इसमें। तो फ़िलहाल तो इसको हमें हाथ से अच्छे से गूँथ लेना है, जैसे हम आटा लगाते हैं इसी तरीके से इसका डो बना के तैयार करेंगे।
ये हमारा डो बन के तैयार हो गया है और बहुत ही टाइट हो गया है। अब जैसे हम इसकी शेप बनाएंगे वैसे ही बन जाएगी। तो यहाँ पे इसकी हमें बॉल बनानी है, जैसे बॉल बनती है तो हाथ पे हल्का सा ऑयल लगा लेंगे। इस तरीके से बॉल बना के सारी तैयार कर लेंगे। इसी तरीके से बना के तैयार करेंगे सारी। तो देखिए फ्रेंड, सारे बना के इस तरीके से हमने ये तैयार कर लिए हैं। तो इनको फ़िलहाल हम एक तरफ रखते हैं। तो देखिए फ्रेंड, ये हमने ब्रेड का चूरा जो है बचा लिया है, तो ये अब काम आएगा। इसे हम कोटिंग करनी है। जो हमने ये बॉल्स बना के रखी हैं इसकी हमें कोटिंग करनी है। तो देखिए फ्रेंड, इसको कोटिंग करने के लिए यहाँ पे हमने दो चम्मच अरारोट पाउडर ले लिया है और थोड़ा सा पानी डाल के इसका एक पतला सा बैटर बना के तैयार कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, ये हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और आप देख सकते हो इस तरीके से हमें चाहिएगा। ये ना ज़्यादा पतला है और ना ज़्यादा गाढ़ा है। अब इसमें हम एक बॉल डालेंगे इस तरीके से और इसको इस तरीके से अच्छा से कोट करेंगे। और करने के बाद फ़िलहाल इसको हम एक तरफ रखेंगे। और यहाँ पे जो हमने ब्रेड का चूरा लिया है इसको इस तरीके से कोट करना है। तो देखिए फ्रेंड, इसको हमने इस तरीके से कोट किया है और इसको हम इस तरीके से रखते जाएंगे। तो सारे बना के हम इसी तरीके से तैयार करके रख लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, ये सारे हमने इस तरीके से बना के तैयार कर लिए हैं और आप इनको फ्रिज में भी रख सकते हो। जब आपका गर्मा गर्म खाने का मन करता है तो जब भी आप गर्मा गर्म फ्राई करिए और इंजॉय करिए। तो चलिए फ्रेंड, गैस की तरफ चलते हैं, हम भी इसको फ्राई कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड, गैस की तरफ आ चुके हैं। हमने कढ़ाई में ऑयल गरम कर लिया है। ऑयल अच्छे से गरम हो चुका है। गैस का फ्लेम हमने मीडियम कर दिया है। ये ना ज़्यादा हाई रखा है ना ज़्यादा लो रखा है। मीडियम फ्लेम पे इनको क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। तो एक एक करके डाल देंगे हम इस तरीके से। इनको हम अलटते पलटते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। तो देखिए फ्रेंड, ये अच्छे से सीख चुका है, इसको हम निकाल लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड, ये हमने फ्राई करके निकाल लिए हैं और जो बाकी के बचे हुए हैं वो भी हम इसी तरीके से फ्राई करेंगे।
तो ये लीजिए फ्रेंड, देखिए गर्मा गर्म हमारा नाश्ता बनके तैयार हो गया है। तो इतना अच्छा स्नैक बना है, आपको ज़रूर पसंद आएगा। और देखिए कितना क्रिस्पी है, आप आवाज़ से सुन सकते हो। देखिए जब हम चाकू से इस तरीके से करेंगे, ये देखिए बहुत क्रिस्पी और बहुत tasty हमारी बॉल्स बनके तैयार हो गई हैं। और देखिए चार आलू में इतने सारा नाश्ता हमारे बनके तैयार हो गया है। और यदि आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो फ्रेंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना ना भूलिए। इसी के साथ दोस्तों अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी आपसे किसी नई रेसिपी के साथ।